Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो ध्यान दीजिएगा। और retailer buys a cooler for rupees twelve hundred. तो ट्वेल्व हंड्रेड क्या है? सीपी है रिटेलर का। अब कह रहा है कि overhead expenses on it are rupees forty. तो इस कूलर खरीद करके खरीदने में जो ओवरहेड एक्सपेंस लगा वो है रुपीज़ फोर्टी। तो ओवरहेड एक्सपेंस का मतलब क्या हो गया यहाँ पर कि कूलर को खरीदा, उसको घर ले जाना पड़ेगा ना, तो घर ले जाने के लिए कुछ कोई वैन करनी पड़ेगी, तो जो भी वैन वो हायर करेगा उसके लिए पैसा लगेगा, या फिर जो मजदूरी देगा, जो भी लेबर करेगा, कोई कोई लेबर आकर उठाएगा उसको, उठा करके उसमें रखेगा उस कार में, ठीक है, उस वैन में, फिर लेकर वो जाएगा, है कि नहीं, ट्रॉली में जब, तो वो जो भी कॉस्ट लगा वो रुपीज़ फोर्टी रुपीज़ लग गया, ठीक है। अब कह रहा है कि he sells, if he sells the cooler for rupees fifteen hundred fifty, यदि वो फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में यदि बेच देता है तो डिटरमाइन his profit percent. तो ये बताइए उसका जो टोटल, उसका जो कॉस्ट प्राइस होगा वह ट्वेल्व हंड्रेड नहीं होगा, बल्कि उसका जो ओवरहेड एक्सपेंस है ना उसको भी ऐड करना पड़ेगा उसमें, क्योंकि जो ओवरहेड एक्सपेंस किया है वह कूलर को ले, ले आने में किया है, इसका मतलब कि सीपी ही हुआ वो। तो कहने का मतलब यहाँ पर आप जो है सीपी का यूज नहीं करेंगे, बल्कि इफेक्टिव सीपी का यूज करेंगे Profit percent निकालने में। तो यहाँ पर पहले आप क्या करोगे, जो दिया है उसको मान लोगे, मतलब लिख लोगे CP of CP of the cooler equal to दिया हुआ है twelve hundred rupees and and its and its overhead expenses. Overhead expense जो दिया हुआ है वो दिया है rupees forty, means forty rupees. अब करना क्या है, यहाँ पर निकालना पड़ेगा आपको इफेक्टिव सीपी। इफेक्टिव सीपी क्या है? यह वह सीपी है जिसको आप यूज करके आप जो है Profit percent निकालोगे। सो, यहाँ पर जो इफेक्टिव सीपी निकलेगा वो होगा जो सीपी पहले से जो यहाँ पर है, जितना मैं खरीदा था वो कूलर को, और जो ओवरहेड एक्सपेंस लगा उसको ऐड करने के बाद जो मिलेगा उसको बोलते हैं इफेक्टिव सीपी। मीन्स ट्वेल्व हंड्रेड में ऐड करना पड़ेगा फोर्टी, मीन्स मिल जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी रुपीज़। तो ये होगा आपका इफेक्टिव सीपी और इसका यूज करके आप निकालोगे Profit percent. और एसपी आपका दिया हुआ है, एसपी ऑफ द कूलर, मतलब कि कूलर को सेल कर सेल करने में जो प्राइस उसका लगा है, सेलिंग प्राइस है कितना है, fifteen hundred fifty, fifteen hundred fifty. तो आपको सीधे दिखाई दे रहा है कि सीपी, इफेक्टिव सीपी से जो एसपी ऑफ द कूलर है वो क्या है, ज़्यादा है। इसका मतलब इसको Profit होगा तो कितना परसेंट होगा, तो सो यहाँ पर निकाल लेंगे हम Profit percent.
Profit percent is equal to क्या होता है, एसपी में से माइनस करेंगे सीपी और सीपी से डिवाइड करेंगे और जो रेशियो आएगा उसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, this will give you percentage. यहाँ पर एसपी का यूज करेंगे तो यहाँ मिलेगा आपको fifteen hundred fifty minus CP कितना है twelve hundred forty, twelve hundred forty। हमेशा यहाँ पर जो सीपी यूज करेंगे वो ये जो इफेक्टिव सीपी है उसी का यूज करेंगे, यदि ओवरहेड एक्सपेंस दिया है तो याद रखिएगा, क्योंकि ये पूरा सीपी यही होता है। होल अपान जो सीपी है यहाँ पर ये ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी ही यूज करेंगे यहाँ भी, इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पे सॉल्व करते हैं, देखिए जीरो में से जीरो जाएगा जीरो ही रहेगा, फाइव में से फोर जाएगा वन, फाइव में से टू जाएगा थ्री और वन में से वन जाएगा ख़त्म। यहाँ पे हो जाएगा one two four zero multiply by hundred, एक जीरो यहाँ से एक जीरो कैंसिल हो गया। अब यहाँ ऊपर नीचे कैंसिल आउट करते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा टू से करते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू टू जा फोर, यहाँ पर कटेगा तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, इलेवन हो गया, टू फाइव जा टेन, फिर टू फाइव जा टेन, वन फिफ्टी फाइव हो गया। तो यहाँ पर किससे कटेगा ये, अब यहाँ से टू से यहाँ पे करा सकते हैं, तो टू थ्री जा सिक्स एंड टू वन जा टू और यहाँ से कटेगा टू फाइव जा टेन। ठीक है, थर्टी वन से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, कितने से, फाइव से, तो थर्टी वन वन जा thirty one, thirty one five जा वन, वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव आता है। क्यों आता है, क्योंकि थर्टी वन में यदि फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी फाइव ही आएगा। मतलब फाइनली यहाँ पे फाइव बचा है एक, और ये कटेगा तो मिलेगा आपको यहाँ फाइव, मतलब दो फाइव्स बचे हुए हैं, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव हो जाएगा यहाँ पे। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका जो है क्या होगा, Profit percent होगा। मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट का Profit हो रहा है उसको, जब ये कूलर पर फोर्टी रुपीज़ का अभी ओवर हेड एक्सपेंस लगाने पर भी यदि वो बेच रहा है फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी में, तो उसको Profit Profit हो रहा है तो कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट का। Okay, thank you so much for watching. Like कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों को ताकि वो भी देख पाएँ। Okay, thank you so much again, bye.